ओम ओम मूकं करोति वाचालं पंगुं लंघयते गिरिं यत्कृपातमहं वंदे परमानन्दमाधवम्। गुरुर्ब्रह्मा गुरुर्विष्णु गुरुर्देव महेश्वरा गुरु साक्षात् परं ब्रह्म तस्मै श्री गुरुवे नमः। सर्वे भवन्तु सुखिनः सर्वे सन्तु निरामया सर्वे भद्राणि पश्यन्तु मा कश्चित् दुःखभाग् भवेत्। कर्पूरगौरं करुणावतारं संसारसारं भुजगेन्द्रहारं सदा वसन्तं हृदयारविन्दे भवं भवानी सहितं नमामि। ओम शांति। अगला श्लोक अध्याय पाँच श्लोक पहला एक नंबर एक अर्जुन उवाच। संन्यासं कर्मणां कृष्ण पुनर्योगं न संससि यश्रेयायेतरोरेकं तन्मे ब्रूहि सुनिश्चितम। भगवान कहते हे कृष्ण, अर्जुन बोले, अर्जुन प्रश्न कर रहे, हे कृष्ण, आप कर्मों के संन्यास की और फिर कर्म योग की प्रशंसा करते हैं। कर्मों के संन्यास की और फिर कर्मयोग की प्रशंसा करते हैं, इसलिए इन दोनों में से एक मेरे लिए भली बात निश्चित कल्याणकारक साधन हो उसको कहिए। क्योंकि भगवान ने पहले कर्म संन्यास की बात कही, फिर कर्मयोग की बात कही। अब जो कर्म संन्यास, कर्म का त्याग, कर्म में कर्तृत्व का त्याग, कर्म का त्याग, और दूसरी बात भगवान करें कल कर्म करो लेकिन फल की आकांक्षा का त्याग, कर्मयोग। तो जहाँ कर्म में कर्तापन का भाव ना हो, कर्म में ही कर्तापन का भाव ना हो, कर्तृत्व का अभिमान ना हो, मैं कर्ता नहीं हूँ, ये बात भगवान ने कहा कर्म संन्यास की। कर्म होंगे सहज में, शरीर है तो शरीर में शक्ति है, क्रिया है तो वो ऊर्जा किसी न किसी माध्यम से बाहर व्यक्त होगी, जो शरीर में ऊर्जा है वो क्रिया के रूप में व्यक्त होगी, लेकिन करने के पीछे कोई मोटिवेशन नहीं है, कोई मांग नहीं है, कोई आकांक्षा नहीं है, कोई चाह नहीं है, सहज में हो रहे। तो करते हुए भी ऐसा व्यक्ति अकर्ता हो जाता है, भोगते हुए भी अभोक्ता हो जाता है। तो कहते हैं कर्म संन्यास, उसने कर्म का ही त्याग कर दिया। वो कर्म में भी अकर्म को देख रहा है, कर्म में भी उसके लिए अकर्म है, करते हुए भी अकर्म में है वो। दूसरा भगवान कहते कर्म तो कर रहा है लेकिन फल की आकांक्षा से मुक्त है, निष्काम कर्मयोग। तो आज की परिस्थिति भगवान देखो, जब अर्जुन थे तो भगवान के सामने अर्जुन था, और जब भगवान कृष्ण के सामने अर्जुन थे तो अर्जुन की मना स्थिति भगवान समझते हैं कि अर्जुन का सारा का सारा जीवन क्षत्रिय का जीवन रहा, एक योद्धा का जीवन रहा, एक कर्मनिष्ठ का जीवन रहा। तो ऐसे व्यक्ति से तुम कर्म त्याग की बात कहोगे तो कर्म त्याग में सही अर्थ में त्यागी तो नहीं बन पाएगा, कर्म का पलायन करेगा, आलसी हो जाएगा, अकर्मण्य हो जाएगा। क्योंकि व्यक्ति रजोगुण से पूरी तरह से भरा हुआ उसका जीवन, और सारा जीवन, सारा क्रियाकलाप, सारा व्यवहार, सारा बचपन से आज तक का उसका जीवन का जो प्रशिक्षण है वो कर्मयोग का रहा, करने का रहा, राजसी राज रजोगुण का रहा है। अब अचानक उसे अगर रजोगुण से हटाओगे, कर्म से हटाओगे, परिणाम क्या होगा? वो कोई अंतर्मुखी संन्यासी नहीं होगा, वो कोई बुद्ध महावीर नहीं बनेगा, वो पलायन करेगा तो आलसी बनेगा, अकर्मण्य बनेगा। अब वो सब भगवान के सामने अर्जुन है तो अर्जुन को सामने रख के भगवान कह रहे कि अर्जुन तुम्हारे लिए कर्म संन्यास से कर्म योग ज्यादा हितकर है, श्रेष्ठ, ये श्रेष्ठ है और ये श्रेयकर है तुम्हारे लिए। देखो, कोई एक दवा सबके लिए श्रेष्ठ नहीं हो सकती है, सबके लिए कोई अच्छी नहीं हो सकती। कोई डॉक्टर ऐसे नहीं होता कि एक ही दवा सबको प्रिस्क्राइब करे, जैसा रोगी वैसी दवा। और जब रोगी को कोई डॉक्टर दवा दे रहा तो डॉक्टर यही कहेगा ये सबसे अच्छी दवा, सभी दवाइयों में सबसे अच्छी दवा है।
क्योंकि अगर किसी को मलेरिया है और मलेरिया का दवा दे रहा तो कहेगा सबसे अच्छा दवा ये है। अब किसी को सिर दर्द है, किसी को बुखार है, किसी को खांसी जुकाम है, तो अब उसके लिए अलग दवा हो जाएगी। और जब डॉक्टर देगा तो उसको यही कह के देगा कि ये सबसे अच्छी है, क्योंकि तुम्हारे लिए सबसे अच्छी है। तो जब भगवान अर्जुन को कह रहे, अर्जुन कर्म संन्यास की अपेक्षा कर्म योग, निष्काम कर्मयोग ज्यादा श्रेयकर है, ज्यादा श्रेष्ठ है, क्योंकि भगवान के सामने अर्जुन है। अगर भगवान कृष्ण के सामने कोई बुद्ध रहे होते, महावीर रहे होते, तो शायद उनका वाक कथन कुछ और होता। अर्जुन है इसलिए भगवान कह रहे। अब वो अर्जुन चाह क्या रहा है, हर व्यक्ति की ये मना स्थिति है कि हर आदमी चाहता है कि कोई मेरे लिए दूसरा निर्णय कर दे, क्योंकि निर्णय में उसे थोड़ा मुश्किल लगती है, कठिनाई लगती है, एक अंतर में द्वंद्व है, उस द्वंद्व से जूझना होगा, एक संघर्ष है। अब कर्म में संघर्ष है, बाहर के कर्म में भी संघर्ष है और अंतर के कर्म में भी संघर्ष है। तो अंतर एक विचार का संघर्ष हो, विचार पैदा हो, उसमें भी एक पीड़ा है, उसमें भी संघर्ष है, उसमें भी थकान है। तो आदमी उस संघर्ष से बचना चाहता, उस झंझट से बचना चाहता। अर्जुन मात्र कोई युद्ध के ही झंझट से नहीं बचना चाहता, अर्जुन विचार के झंझट से भी बचना चाहता। विचार करना, विचार भी ना करना पड़े। इसलिए अर्जुन भगवान कृष्ण कह रहे हो कि आप निर्णय करके बता दो, आप निर्णय करके बता दो मेरे लिए क्या ठीक है। और कोई दूसरा व्यक्ति बता दे कि तुम्हारे लिए ये ठीक है, कभी भी कोई अच्छा गुरु कभी ये नहीं कहेगा तुम्हारे लिए ये ठीक है। वो तुम्हारे सामने सब तरह के ऑप्शन रखेगा, सब तरह की संभावनाएँ रखेगा, सब तरह के मार्ग की बात करेगा, लेकिन चुनाव व्यक्ति को खुद करना होगा कि उसकी अंत अवस्था क्या है, उसकी मना स्थिति क्या है, उसके जीवन की संभावना क्या है, उसकी इनर पोटेंशियलिटी क्या है। अगर कोई दूसरा व्यक्ति तुम्हारे लिए निर्णय करके बता दे तो उसको ऐसे ही है जैसे कोई गुलदस्ते के फूल, बाहर से फूल चुन लिए, गुलदस्ते में सजा दिए। अब वो गुलदस्ते में फूल सज तो रहे हैं, दिख तो रहे हैं, लेकिन उनमें कोई जीवन नहीं है, उनमें कोई प्राण नहीं है। वो जल्दी मर जाएँगे, वो किसी जड़ से नहीं जुड़े, और जैसे ही तोड़े हैं वैसे ही वो मरने लगे।
लेकिन एक फूल पौधे पर लगा हुआ, पेड़ पर लगा हुआ है, जड़ से जुड़ा हुआ है, उसमें जीवन है, उसमें जीवन है। दूसरा व्यक्ति तुम्हारे लिए कोई निर्णय करके बता दे, वो ऐसे हैं गुलदस्ते के फूल, तुम्हें कुछ करना नहीं पड़ा, तुम्हें उसके लिए संघर्ष नहीं करना पड़ा, तुम्हें एक अंतर्द्वंद से नहीं निकलना पड़ा, तुम्हें विचार विचार की पीड़ा से नहीं गुजरना पड़ा। वो तो ऐसे ही है जैसे कोई आज के समय में एक किसी ने एक बच्चे को जन्म दिया और बच्चे को जन्म दिया, नौ महीने अपने गर्भ में संभाला, सजाया, जन्म दिया, पाला पोसा, और एक व्यक्ति ऐसा होता किसी दूसरे का बच्चा गोद ले लेता। अब दूसरे का बच्चे को गोद जो ले लेते हैं, प्राय मैंने देखा उनकी वो आत्मीयता नहीं रहती है, दोनों तरफ से। माँ की भी वो आत्मीयता नहीं रहती है और बेटे की भी वो आत्मीयता नहीं रहती है। माँ ने भी वो प्रसव पीड़ा नहीं सही, माँ ने भी उस, उसको अपने गर्भ में नहीं पाला, नहीं पोसा और प्रसव पीड़ा नहीं सही। ऐसे ही दूसरों से लिए हुए विचार, दूसरों के निर्णय, दूसरों के निर्णय हम पर जो थोपे जाए, वो व्यक्ति के अंदर कोई सुगंधी पैदा नहीं करेंगे, कोई सौंदर्य नहीं जगाएँगे, कोई संगीत नहीं जगेगा। वो सब ऊपर से आरोपित है, ऊपर से आरोपित है। लेकिन व्यक्ति उससे बचना चाहता है। एक ये भी एक आलस है, एक भी एक पलायन है। जैसे व्यक्ति कर्तव्य से पलायन करके भाग रहा है, ऐसे विचार से भी पलायन करके भागना चाहता है, क्योंकि कर्म उसे एक पीड़ा लग रहा है। चाहे विचार का कर्म हो या शरीर का कर्म हो, उसे एक पीड़ा लग रहा है। इसलिए भगवान कृष्ण कह रहा आप निर्णय करके बता दो। और कभी-कभी ऐसे लोगों को देखो जो पलायनवादी हैं, भले वो विचार से पलायन कर रहे हों, ऐसे लोग तो ये चाहते कि भोजन भी कोई और उनके लिए पचा ले, कोई और खा ले, कोई और पचा ले। हो सकता कल कभी भविष्य में कोई विज्ञान ऐसा कुछ कर सके, लेकिन जिस दिन विज्ञान ये करेगा भोजन कोई और पचा ले, कोई और खा ले, कोई और पचाने का कर्म ना करना पड़े, उस दिन आदमी आदमी नहीं रह जाएगा, प्लास्टिक का हो जाएगा, प्लास्टिक का हो जाएगा कि जब कोई उसके लिए भोजन भी कोई और पचाने लगे।
जब हम भोजन को पचाते हैं तो हमारे अंदर एक ऊर्जा आती है, ताकत आती है। पचाने की शक्ति भी हमें एक ऊर्जा देती है। ऐसे ही जब हम विचार को अपने अंदर पनपाते हैं, विचार को अपने अंदर हम पचाते हैं तो हमारे अंदर एक will power बनती है और हमारे विचार में एक दृढ़ता आती है, एक मजबूती आती है, एक जीवन आता है, एक सौंदर्य आता है, एक संगीत आती है, विचार हमारे। अन्यथा दूसरों के विचार, उधार विचार बहुत काम नहीं आते और वो बहुत गहरे नहीं होते, ऊपर ऊपर होते सतह पर, सरफेस पे होते, सतह पे होते, गहराई में नहीं होते। और इसलिए जिसके अंदर में गहरे में विचार ना हो, वो दूसरों के विचारों को प्रभावित नहीं कर पाते। दूसरों के विचारों को वही प्रभावित कर पाते हैं जो उनके खुद के विचार हो, उनके अंदर से प्रकट हुए हो। तो अर्जुन की भी पीड़ा यही है कि अर्जुन चाहते कि कृष्ण हमारे लिए निर्णय कर दें और कृष्ण निर्णय करके बता दे कि मेरे लिए क्या ठीक है। लेकिन भगवान कृष्ण नहीं ऐसा चाहते। इसलिए भगवान कृष्ण ने पहले तो एक सबसे बड़ा प्रयास तो ये हुआ, वो सफलता कहो ये हुई है कि अर्जुन ने पहली बार ये माना है कि मैं कंफ्यूज हूँ, मैं भ्रमित हूँ। अन्यथा अगर कोई व्यक्ति अपने को मान ले कि मैं भ्रमित हूँ, मेरा मन डमाडोल है, मोहग्रस्त है, अगर ये मान ले तो समझो पहला कदम उसने उठाया ज्ञान की तरफ। अगर अपने रोग को रोग मान ले कोई व्यक्ति तो इसका अर्थ है कि अब वो स्वस्थ होने की तरफ बढ़ेगा, रोग से मुक्त होने का कोई उपाय करेगा। और जब तक व्यक्ति अपने को माने ही नहीं कि मैं रोगग्रस्त हूँ, तो रोग का उपचार कैसे करेगा, रोग का इलाज कैसे करेगा, रोग से मुक्त होने का प्रयास कैसे करेगा। अर्जुन ने पहली बार माना कि मैं निर्णय नहीं कर पा रहा हूँ, मैं निर्णय करने में असमर्थ हूँ, मैं कंफ्यूज हूँ, मैं भ्रमित हूँ, इसलिए आप निर्णय करके, भगवान से कह रहा आप निर्णय करके बता दो कि मेरे लिए क्या श्रेय कर, कर्म संन्यास या कर्म योग। लेकिन कभी भी ऐसे अच्छे संत, अच्छे गुरु, अच्छे शिक्षक निर्णय नहीं देते, निर्णय नहीं थोपते, क्योंकि निर्णय थोपने का अर्थ है व्यक्ति को अपंग बनाना। जैसे कोई ये कहे कि तुम्हें आंख की जरूरत नहीं है, तुम अपनी आंख फोड़ लो, हम अपनी मेरी आंख से देखते रहना, तुम अपने कान फोड़ लो, मेरे कान से चलते रहना, हम सुनेंगे और तुम्हें बता देंगे, हम देखेंगे और तुम्हें बता देंगे।
तो ऐसे व्यक्ति अंधे बना देंगे, ऐसे व्यक्ति बहरे बना देंगे, वो एक क्रूरता होगी, एक हिंसा होगी। लेकिन जो अच्छे लोग हैं, जिनके अंदर करुणा है, प्रेम है, वो कहेंगे नहीं, तुम्हें तुम्हारी अपनी आँख का उपयोग करो, अपने कानों का उपयोग करो, अपने पैरों का उपयोग करो, अपने पैरों चलो। तुम्हारे अपने पैर ही तुम्हारे काम आएँगे। तुम्हारा अपना विचार, अपना चिंतन, अपने निर्णय ही तुम्हारे होंगे। दूसरों के निर्णय तुम पर थोपे जाए, वो काम आने वाले नहीं है। वो तो ऐसे ही है जैसे व्यक्ति लंगड़ा आदमी किसी और के पैरों चल रहा हो, अंधा आदमी किसी और की आँख से देख रहा हो, उसकी अपनी आँख नहीं हुई, वो किसी और की आँख से देख रहा उसका वो बादशाह है, वो उधार है, वो ऊपर ऊपर का गहरे में नहीं उसका अनुभव। तो भगवान कृष्ण इसलिए कह रहे हैं अर्जुन से, अर्जुन का प्रश्न यही कि अर्जुन कह रहा कि मुझे आप निर्णय करके बता दो, आप सुनिश्चित करके बता दो कि मेरे लिए क्या श्रेयकर है। इसलिए पहली बार, अभी तक तो अर्जुन मान ही नहीं, अभी तक तो अर्जुन की बात ऐसे हो रही थी बड़ी ज्ञानियों की तरह। पहली बार अर्जुन ने माना कि मैं कंफ्यूज हूँ, मैं निर्णय नहीं कर पा रहा हूँ, मैं बहुत भ्रमित हूँ। अब भ्रमित तो है, कंफ्यूज तो है, एक मोहग्रस्त चित्त तो है, और इसीलिए वो बार बार पलायन, अभी तक तो वो चाह रहा था कृष्ण मेरी बात में, मेरे पलायन में मैं समर्थन कर दे, पलायन करना चाहता था, अपने ज़िम्मेदारी से भागना चाहता था, कृष्ण से समर्थन चाह रहा था, कृष्ण भी मेरी हाँ में हाँ मिला दे, मेरे पलायन में के गवाही बन जाए, कृष्ण का भी सहारा मिल जाए भागने में। लेकिन भगवान कृष्ण किसी की गवाही नहीं बनते, किसी को सहारा नहीं देते। भगवान कृष्ण ने धीरे धीरे उसको सत्य पर लाते हैं और सत्य उसके सामने प्रकट करते हैं और अलग अलग तरह से, अलग अलग डायमेंशन से, अलग अलग तरह से भगवान ने उसके भगवान ने रखा कि ये भी एक रास्ता है, ये भी एक रास्ता है। चुनाव तुझे करना है कि तू कहाँ है और किस कौन सा रास्ता तेरे लिए सुगम है। और यहाँ पर फिर भगवान ने वही दो रास्ते की जो बात कही, और लेकिन अर्जुन को देख के इतना ज़रूर कह कह दिया, अर्जुन को देख के कह दिया ये तेरे लिए ये सुगम है, ये श्रेय कर। अन्यथा कर्म संन्यास और कर्म योग कौन, आज के समय में भी देखा जाए, आज भी जिस तरीके का भौतिक योग है, जिस तरीके से वैज्ञानिक खोजें हुई हैं, जिस तरीके से व्यक्ति जिस स्तर पर जी रहा है, आज भी यही ज़्यादा हितकर है, श्रेयकर है कि व्यक्ति कर्मयोग का जीवन अपनाए। अगर सब पलायनवादी हो जाए, गुफाओं कंदराओं में बैठे तो कोई संस्कृति नहीं होगी, कोई समाज नहीं होगा, कोई सामाजिक विकास नहीं होगा। कोई संस्कृति बने, कोई संस्कार बने, कोई समाज बने, कोई वैज्ञानिक आविष्कार हो तो सबका सहयोग, पलायनवादिता से नहीं बात बनेगी। चलो इक्के दुक्के कोई बुद्ध महावीर कहीं गुफा कंदरा में जाके बैठ जाते, हिमालय में बैठ जाते, वो चलेगा, लेकिन सारा समाज उनका अनुसरण करने लगे, उनका अनुगामी हो जाए तो समाज भ्रमित हो जाएगा, भटक जाएगा, समाज में एक अव्यवस्था आ जाएगी, एक उच्छृंखलता आ जाएगी, एक संस्कृति नष्ट हो जाएगी। कभी कभी कुछ लोगों के प्रभाव से लोग, एक व्यक्ति का कुछ आकर्षण ऐसा होता है जो लोग बुद्ध के आकर्षण से तमाम लोग पलायनवादी हो गए थे। एक बुद्ध के अंदर फूल खिला था, बुद्ध के अंदर निष्काम कर्म जगा था, कामना मुक्त कर्म जगा था, या कर्म संन्यास जगा था। बुद्ध ने पलायन किया तो कितने लोग बुद्ध के अनुयायी बन गए, पलायन कर गए। उनकी बुद्ध जैसी क्षमता नहीं थी, उनकी बुद्ध जैसी योग्यता नहीं थी, उनकी बुद्ध जैसी कोई मनोदशा नहीं थी, उनकी बुद्ध जैसी कोई योग्यता नहीं थी, लेकिन बुद्ध का अंधा अनुकरण किया। बुद्ध को, बुद्ध ने पलायन किया तो वो भी पलायन, बुद्ध ने पलायन नहीं किया था, बुद्ध अपने सुधर्म में जिए थे, लेकिन बुद्ध के सुधर्म को जो बुद्ध जैसे लोग नहीं थे, लेकिन बुद्ध का अनुकरण किया, पलायन किया, जिम्मेदारियों से पलायन किया, परिवार का पलायन किया, राज्य का पलायन किया, जिम्मेदारियों का पलायन किया, और परिणाम क्या हुआ? उसके परिणाम बाद में पीछे निकले कि देश ऐसे पलायनवादियों से ग्रस्त रहा तो दूसरे लोगों ने उसका दुरुपयोग किया, गुलाम बनाया। ऐसी जातियां, ऐसे मुल्क, ऐसा समाज दूसरों के गुलाम होता रहा जो अपनी जिम्मेदारियों से पलायन करते गए। तो भगवान कृष्ण अर्जुन को अब इस अवस्था में ले आया कि अर्जुन स्वीकार कर रहा है कि मैं मैं कंफ्यूज हूं, मैं भ्रमित हूं, मैं मोहग्रस्त हूं, इसलिए भगवान से कह रहा है कि आप निर्णय कर दो। तो भगवान ने कहा, इतना ही एक इशारा किया है कि तेरे लिए कर्म संन्यास श्रेय कर है। आगे के श्लोक में भगवान कह रहे हैं, भगवान कृष्ण कह रहे हैं, संन्या, संन्यास कर्म, संन्यासा कर्म योगश्च निःश्रेयसकरा विभो, तयोस्ति कर्म संन्यासात् कर्म योगो विशिष्यते। भगवान भगवान कह रहे अर्जुन, कर्म संन्यास और कर्म योग दोनों ही परम कल्याण के करने वाले हैं। उन दोनों में भी कर्म संन्यास से कर्म योग साधन में सुगम होने से श्रेष्ठ है। कर्म संन्यास से कर्म योग परम कल्याण के करने वाले हैं, परंतु उन दोनों में भी कर्म संन्यास, कर्म योग से, कर्म संन्यास से कर्म योग साधन में सुगम होने से श्रेष्ठ है। भगवान कह रहे कर्म योग से, कर्म संन्यास से कर्म योग श्रेष्ठ है। मैंने कहा ये भगवान अर्जुन को कह रहे, क्योंकि अर्जुन के अर्जुन के अंदर एक सत्व प्रधान था, अर्जुन के अंदर रजोगुण प्रधान था, इसलिए भगवान कह रहे कर्म संन्यास, कर्म से भागना नहीं है। अब देखो जो कर्म संन्यास है, कर्म संन्यास में क्या होता है कि ऐसा व्यक्ति समझता, उसको ऐसे लगता है जैसे वो कर्म क्या है, जैसे पानी पर लकीर बनाना, पानी पर लकीर बनाना, लकीर बन नहीं पाती, बिगड़ती जाती है। अब अगर व्यक्ति लगे कि पानी पर लकीर बनाने से लकीर बनती नहीं है, बिगड़ ही जाती है, तो फिर लकीर बनाना क्यों? तो पानी पर लकीरें क्यों बनाना जब बिगड़ ही जानी है? रात स्वप्न देखा और जब आँख सुबह खुली तो लगा स्वप्न तो झूठा था, स्वप्न झूठा था, लेकिन उस झूठे स्वप्न से हम जाग कुछ समझते हैं, कुछ होश आता है, कुछ जागते हैं, दूसरे दिन फिर स्वप्न देखते हैं और फिर सुबह पाते झूठा है। रोज रोज नए नए स्वप्न देखते हैं, लेकिन जब स्वप्न देखते हैं सच लगता है, आँख खुलती तब कहते झूठा है। ऐसे ही व्यक्ति कर्म में पड़ा हुआ है। अब ये कर्म संन्यास कब फलित होता है? जब ये स्वप्न टूट जाए, जब पानी पर लकीर बनाना खींचना बंद कर दे, पानी पर लकीर खींचना बंद कर दे। अब सोचो, हमने आपने सभी ने कितने कुछ कर्म किए, कुल मिला के उन कर्मों का परिणाम क्या आया, क्या हाथ में आया? जो कर्म किए गए थे, जब भी किए गए, इस आशा में किए गए सुख मिलेगा, संतोष मिलेगा, शांति मिलेगी, संतोष मिलेगा, शांति मिलेगा, सुख मिलेगा, तृप्ति मिलेगी, लेकिन मिला और कुल मिला के उन कर्मों का कुछ परिणाम आया। हजारों हजारों साल से कर्म होते आए, आज कर्म का कहाँ क्या कुछ है। और इन कर्मों के लिए आदमी कितना अशांत हुआ, कितना तनावग्रस्त हुआ, कितना रुग्ण, कितना बीमार, कितने युद्ध, कितने संघर्ष, कितनी कलह, हाथ क्या आया। सिकंदर भी मरा तो अर्थी से बाहर हाथ लटका के दिखा के गया कि दुनिया के लोग देख ले, सिकंदर भी खाली हाथ गया। लेकिन संघर्ष में खूब पड़ा, खूब संघर्ष में पड़ा, खूब कर्म में रत रहा, लेकिन परिणाम हाथ में कुछ नहीं आया। वो पानी कैसी लकीर ही हुई कि पानी कैसी लकीर बनी और बिगड़ती गई, बनी और अब जिसने ये देख लिया कि पानी जैसी लकीर है, बनी और बिगड़ी, हाथ कुछ नहीं आई, काम कुछ नहीं आई, वो कर्म से सहज उसकी आसक्ति खत्म हो जाती है, कर्म से उसका तादात्म्य खत्म हो जाता है। कर्म उससे झरेंगे, कर्म तो उससे होंगे, लेकिन कर्म में उसकी कोई आसक्ति, कर्म चूंकि कामना से नहीं होते, कर्म हो रहे हैं जीवन की ऊर्जा से, कर्म हो रहे हैं जीवन की ऊर्जा से, कर्म से नहीं हो रहे, कामना से नहीं हो रहे। कभी कभी आप देखो छोटे बच्चे, हम आप जब छोटे बच्चे थे खिलौनों से खेलते थे, चमकीले कांच के पत्थर बहुत आकर्षक लगते थे, बहुत सुंदर लगते थे, बड़े संजो के रखते थे। क्या हुआ, जब वही व्यक्ति बड़े हो जाते हैं तो वो पत्थर छूट जाते हैं, वो प्लास्टिक के खिलौने छूट जाते हैं। क्यों? छो-, छोड़ने नहीं पड़े, छूट गए, छोड़ने नहीं पड़े, छूट गए। क्यों? अब वो कहेगा मैं प्रौढ़ हो गया, मैच्योर हो गया, अब ये खिलौने नहीं, अब दूसरे खिलौने चाहिए। तो खिलौने बदल जाते, कांच के पत्थरों की जगह हीरे आ जाते और खिलौनों की जगह पे दूसरे खिलौने आ जाते हैं। पद के खिलौने, धन के खिलौने, मान के खिलौने, उनके साथ व्यक्ति संघर्ष में पड़ जाता, उनकी आपाधापी में पड़ जाता कि अब इस पद, पद पर पहुंचो, अब उस पद पर पहुंचो। हमारे एक मिलने वाले हैं, बड़े राजनेता इस देश के, और वो ब-, राजनेता खूब दौड़े, जीवन भर दौड़े, तमाम चुनाव लड़े, तमाम बड़े-बड़े पदों पर पहुंचे, लेकिन अंत में आके क्या उनका हुआ कि उप प्रधानमंत्री तक तो पहुंच गए, लेकिन प्रधानमंत्री ना बन पाए। वो प्रधानमंत्री तक पहुंच की कुर्सी पर वो बैठे रहे, वो प्रधानमंत्री बने लेकिन प्रधानमंत्री ना बन सके। अब सोचो, मन में इतना एक विषाद, उनको ऐसा लगा कि पूरा जीवन बेकार चला गया। जिस कुर्सी की दौड़ में थे वो सब बेकार चला गया। कुल मिला के जीवन में जो आदमी चाहता है एक अंतर तृप्ति, अंतर सुख, अंतर संतोष, क्या वो अंतर सुख मिला, अंदर शांति मिली, अंदर तृप्ति मिली, संतोष मिला? क्या हुआ? सारा जीवन इतना लगा दिया, इतनी भाग दौड़ की, इतना श्रम किया, इतने स्वप्न देखे, वो सारी की सारी बातें ऐसे लगी जैसे पानी पर लकीरें खींचते गए, पानी पर लकीरें खींचते गए, हाथ कहीं कुछ नहीं आया। सारी सृष्टि में आप देखो, अगर आज मनुष्य खत्म हो जाए इस जमीन से तो सूर्य चाँद को पता भी नहीं लगेगा, वृक्षों को पता भी नहीं लगेगा, सारी सृष्टि में पता भी नहीं लगा कि मनुष्य कभी कोई था, इसकी और इस, इस मनुष्य की कहीं कोई बड़ी उपयोगिता थी, कोई उपयोगिता नहीं है। तो भगवान जो समझ लेता है वो पलायन नहीं करता, वो समझ लेता है कि ये पानी कैसी लकीरें हैं, कुछ बनने वाली नहीं है। वो कर्म से उसकी आसक्ति हट जाती, कर्म से उसका तादात्म्य हट जाता। कर्म होते रहते हैं, खेल के खेल की तरह होते रहते, कैसे के कोई खेल होता रहा। तो जो कर्म योग निष्काम कर्म संन्यास की बात जब भगवान कहते हैं कि ऐसा व्यक्ति के जीवन से कर्म हो रहे हैं लेकिन करता नहीं है, वो सहज में हो रहे हैं, उसका करता नहीं है और कर्तृत्व का अभिमान नहीं है और करके कुछ पाने का भाव नहीं है, करके कुछ पाने की कोई कामना नहीं है कि करके ये पाना है। दूसरा जो भगवान कह रहे निष्काम कर्मयोग, तो निष्काम कर्मयोग में भी भगवान यही कह रहे कि निष्काम कर्मयोग तो उससे हो रहे लेकिन उसकी कामना मुक्त नहीं, क्योंकि कामना सदा भविष्य की होती है, फल जो है सदा भविष्य में आता और कर्म वर्तमान में होते हैं। कर्म वर्तमान में है, फल भविष्य में आना, और न मालूम उस भविष्य के फल के लिए हम रहें या ना रहें। और फिर जब वो फल आते भी हैं, जब भी वो फल आते हैं तो वो फल सुख लेके नहीं आते। हमने चाह, सोचा ये था कि वो जो फल आएगा वो मीठा होगा, सुख लेके आएगा, लेकिन वो कड़ुआ फल होता है, सुख लेके नहीं आता, दुख लेके आता। तो फिर हमारी कामनाएँ आगे बढ़ जाती। अब ये नहीं, आगे का और इससे आगे का, ऐसे कामनाएँ आगे से आगे सरकती जाती है, आगे से आगे बढ़ती जाती। इस कामना में सुख नहीं मिला, अगली कामना, इससे सुख नहीं मिला, अगली कामना। तो कामना सदा भविष्य की बनी रहती है, फल की बनी रहती है, आगे की बनी रहती है। कर्म में रस नहीं मिलता उसे, कर्म में सुख नहीं मिला।
लेकिन जिस व्यक्ति को फल व्यर्थ लगने लगा, फल की आकांक्षा व्यर्थ दिखने लगी कि ये फल जब भी आएगा तो जब हाथ में आएगा तो फूल नहीं होंगे, वो कांटे होंगे। फूल के स्वप्न होंगे, फूल की कल्पना होगी, लेकिन जब यथार्थ में हाथ में आते हैं तो कांटे बन जाते। जहाँ सुख देखा था दुख मिला, जहाँ मान समझा था अपमान मिला, जहाँ संतोष समझा था असंतोष बढ़ा, शांति समझी थी अशांति और बढ़ गई। तो ऐसा व्यक्ति कर्म में रत होता, फल की आकांक्षा थे। और बंधन वो है जो फल की आकांक्षा, जो बंधन है वो फल की आकांक्षा, दुख है वो फल की आकांक्षा। कर्म बंधन नहीं होता। कर्म तो सहज जीवन की ऊर्जा है, उसका फल से कुछ लेना देना नहीं है। तो भगवान कहते हैं अर्जुन से, अर्जुन कर्म संन्यास और कर्म योग ये दोनों परम कल्याण करने वाले हैं, परंतु उन दोनों में कर्म संन्यास कर्म योग साधन से सुगम है। अर्जुन के लिए साध सुगम है, भगवान कह रहे हैं। अब देखो कितने लोग उदाहरण देते कि मंदिर के, कोई मंदिर है पहाड़ी की चोटी पर, अब कोई पूरब में खड़ा, कोई पश्चिम में खड़ा, कोई उत्तर, कोई दक्षिण में। अब जो जहाँ खड़ा है तो हर व्यक्ति वो उसको कहेगा तुम्हारे लिए यहीं से रास्ता है, तुम यहीं से पहुंचो। किसी और रास्ते पे जाने, तुम जहाँ हो वहीं से तुम्हारे लिए रास्ता। हमारी जो मना स्थिति है, हमारी जो स्वभाव है, हमारी जो संस्कृत, हमारे संस्कार हैं, हमारी जो अंतर संभावना है, उसी को ध्यान में रख के रास्ता सुगम या श्रेयकर होता है कि कौन सुगम किसके लिए, कौन कहाँ है। कोई बहिर्मुखी स्वभाव का है तो कोई अंतर्मुखी स्वभाव का है। अर्जुन बहिर्मुखी स्वभाव का था, बुद्ध महावीर अंतर्मुखी स्वभाव के थे। तो बहिर्मुखी स्वभाव के लिए निष्काम कर्म योग, कामना मुक्त कर्म, और कोई अंतर्मुखी स्वभाव का बुद्ध महावीर जैसे लोग, उनके लिए कर्म संन्यास भी और रास्ता मार्ग हो सकता, श्रेयकर हो सकता, सुगम हो सकता। तो भगवान कह रहे तुम्हारे लिए अर्जुन सुगम ये है क्योंकि तुम जहाँ हो और इसी मार्ग से तुम पहुंचोगे वहीं। मार्ग वही है, मंजिल वही है, मार्ग अलग अलग दिख रहे हैं, मंजिल एक ही है। जहाँ कर्म संन्यास से पहुँचते हैं वहीं कर्म योग से भी पहुँचते हैं। दोनों का लक्ष्य एक है, मंजिल एक है, मुकाम एक है, लक्ष्य दो है। और दो लक्ष्य इसलिए हैं कि लोग अलग अलग तरह के, लोग अलग अलग जगह पर हैं। जो अलग अलग जगह है इसलिए उनके रास्ते अलग अलग होंगे, लक्ष्य एक है ये। मार्ग इसलिए अलग अलग हैं कि लोगों की मना स्थिति अलग अलग है। कोई बहिर्मुखी है तो कोई अंतर्मुखी है, तो किसी के लिए कर्म संन्यास तो किसी के लिए कर्म योग। अगले श्लोक में भगवान कह रहे हैं, गेयस्य नित्य संन्यासी, गेयस्य नित्य संन्यासी, यो न द्वेष्ट न कांक्षति, निर्द्वंदो ही महाबाहु सुखम बंधात प्रमुच्यते। इसलिए हे अर्जुन, जो पुरुष न किसी से द्वेष करता, न किसी की, की आकांक्षा करता, वह कर्मयोगी नित्य संन्यासी, सदा संन्यासी ही है, समझने योग्य है। क्योंकि राग द्वेष राग द्वेषाद द्वंद्वों से रहित पुरुष सुखपूर्वक संसार बंधन से मुक्त हो जाता है। राग द्वेष से रहित सुखपूर्वक संसार बंधन से मुक्त हो जाता है। गेयस्य नित्य संन्यासी यो ना द्वेष्ट न कांक्षति, भगवान कहते हैं वो नित्य संन्यासी है। यो ना द्वेष्ट न कांक्षति निर्द्वंदो ही महाबाहु सुखम बंधात प्रमुच्यते। गेयस्य नित्य संन्यासी यो ना द्वेष्ट न कांक्षति, जिसकी कोई मांग नहीं, जिसकी कोई चा शिकायत नहीं। यो ना द्वेष न कांक्षति, जो जो किसी कई ज्यादातर हमारी स्थिति क्या है, जो हम कर्म करते हैं ये तो मांग के लिए करते हैं, कुछ पाना है तो इसलिए करते हैं, कुछ त्यागना है इसलिए करते हैं, कुछ पाने के लिए करते हैं, कुछ त्यागने के लिए करते हैं। अब दोनों में एक में राग है, एक में द्वेष है। मित्र को पाना है, शत्रु से बचना है, सुख पाना है, दुख से बचना है, लाभ पाना है, हानि से बचना है। तो कुछ पाना है और कुछ से बचना है, तो कुछ से बचने के लिए द्वेष में भी हम कर्म करते हैं और राग में भी कर्म करते हैं। लेकिन दोनों में भगवान कहते हैं दोनों में जो क्रिया है, एक किसी तरह मुंह करके भागना, एक किसी से पलायन करके भागना, पीट करके भागना। कोई धन की तरफ मुंह करके भाग रहा है, कोई धन से दूर भाग रहा है। किसी को धन में सुख मिल रहा है, किसी को धन से दुख मिल रहा है। किसी ने धन के साथ मित्र का संबंध बनाया, किसी ने धन के साथ शत्रु का संबंध बनाया। लेकिन धन अपने में, पैसा अपने में ना मित्र है ना शत्रु है। कुर्सी पद अपने में ना मित्र है ना शत्रु है। वो मूल हमने दिया है। किसी के लिए बड़ा आकर्षण का कारण है, उस पद को पाना है, और कोई उस पद को छोड़ के भाग रहे। तो संसार के जितनी भी वस्तु, व्यक्ति, धन, मान, पद, प्रति जो भी है, जिनके प्रति हमारे राग और द्वेष है, भगवान कहते हैं जो ऐसा वो नित्य संन्यासी है। कौन? जो ना, जिसने ना कोई मांग है ना कोई शिकायत है, ना मुंह करके भाग रहा है, ना उनके प्रति पीठ करके भाग रहा, ना आकर्षण है ना विकर्षण है।
उसे भगवान कहते वो नित्य संन्यासी है। वो बीच में ठहर गया, ना आकर्षण, ना विकर्षण, ना राग, ना द्वेष। कल मैं कह रहा था स्वामी विवेकानंद के जीवन की वो घटना कि स्वामी विवेकानंद जी जब जयपुर में उस राजा के यहाँ विदा ले रहे थे तो उस राजा ने उनके स्वागत के लिए एक उत्सव में रखा और उत्सव में एक वैश्या को बुलाया। और उस वैश्या को जब बुलाया तो विवेकानंद जी उस सभा को, उत्सव को छोड़ के चले जाते कि एक वैश्या के गीत में, एक वैश्या के नृत्य में और संत का बैठना, ये तो अधार्मिक होगा, अमर्यादित होगा, ये तो पाप होगा। स्वामी विवेकानंद वो उत्सव छोड़ के चले जाते और कहते उस वैश्या को मालूम हुआ कि स्वामी जी मेरे कारण से चले गए तो उसने गीत गाया, प्रभु मेरे अवगुण चित्त न धरो, समदर्शी है नाम तो हारो, चाहो तो पार करो। एक लोहा पूजा में राखत, एक घर बधिक पड़ो, और पारस गुण अवगुण नहीं परखत, कंचन करत खरो। उसने कहा एक लोहा किसी के पूजा में रखा हुआ है, कोई सालिग्राम लोहे के हैं पूजा में रखा हुआ कोई लोहा है, और कोई दूसरा लोहा कोई कसाई के घर में, लेकिन जब पारस गुण अवगुण नहीं इस परखत, पारस के नजदीक लाया जाए तो पूजा के लोहे को भी सोना बना देता और कसाई के लोहे को भी सोना बना जाता। पारस गुण अवगुण नहीं परखत, कंचन करत खरो, प्रभु मेरे अवगुण न धरो। एक लोहा पूजा में राखत, एक घर बधिक पड़ो, एक कसाई घर का लोहा और एक पूजा का लोहा, दोनों को कंचन बना देता पारस। स्वामी विवेकानंद जी पूरा सुन ना पाए और विवेकानंद जी उसके सामने आते और देखा उसकी आंखों से आंसू झर रहे थे। स्वामी विवेकानंद ने उसको प्रणाम किया और कहा, पहली बार कि विवेकानंद जी कहते मेरे अंदर राग द्वेष से मैं मुक्त हो पाया। पहली बार मैं राग द्वेष से मुक्त होके अब वो मुझे वैश्या वैश्या ना लगी, वो वैश्या में भी मुझे परमात्मा के दर्शन हुए, वैश्या में भी माता काली के दर्शन हुए, देवी माता के दर्शन हुए। ना राग रहा ना द्वेष रहा, राग द्वेषों से मुक्त। और कहते पहली बार असल में सही अर्थ में संन्यास फलित हुआ। संन्यास हुआ, संन्यास की एक तरह से परिभाषा दे दी भगवान ने कि वो सन्यासी कौन, गेयस नित्य सन्यासी, वो नित्य सन्यासी है। यो ना द्वेष न कांक्षति, जिसकी कोई मांग नहीं, जिसकी कोई शिकायत नहीं।
जो निर्द्वंद है, द्वंद्वों से मुक्त है। द्वंद्व यही है कि सुख दुख, मान अपमान, लाभ हानि, संयोग वियोग, जो इन द्वंद्वों में पड़ा, एक को चाह रहा दूसरे से भाग रहा, एक की मांग दूसरे को इनकार, और जो दोनों को स्वीकार कर लेता वो दोनों से पार हो जाता, वो द्वंद्वातीत हो जाता। जो दोनों को स्वीकार कर लेता वो द्वंद्वातीत हो जाता। और भगवान कहते वही गेयस नित्य संन्यासी, बिना घोषणा किए वो गृहस्थी में भी संन्यासी हो सकता, बिना घोषणा के, बिना गेरे वस्त्रों के भी वो संन्यासी हो सकता। मैंने कहा ना, जैसे कबीर हुए, नानक हुए, रविदास हुए, इन्होंने कपड़े नहीं बदले थे लेकिन संन्यासी थे। और अपने क्रियाकलाप व्यवहार करते हुए भी राग द्वेष से मुक्त हो गए। न राग न द्वेष, न मांग न शिकायत, दोनों से मुक्त हो गए, द्वंद्वातीत हो गए। तो कर्म करते हुए भी वो कर्म के बंधन से मुक्त हो गए, तो कर्म उनके लिए बंधन नहीं रहा। सुखम बंधात प्रमुच्यते, भगवान कहते सुखपूर्वक बंधनों से मुक्त होते। सुखपूर्वक का अर्थ इतना ही अर्थ है कि एक वृक्ष से एक पत्ता तोड़ा जाए, वृक्ष से पत्ता तोड़ा जाए, कच्चा पत्ता हो, हरा पत्ता हो, तोड़ा जाए तो एक घाव बन जाता है। वृक्ष में भी एक घाव, पत्ते में भी एक घाव। लेकिन वही पत्ता जब सूखा हो जाता, सूख जाता और कब टूट के गिर गया, ना वृक्ष को पता लगा ना पत्ते को पता लगा कि वो कब टूट के गिर गया। वो सुखपूर्वक बंधन से मुक्त हो गया। ऐसे ही जो राग द्वेष से मुक्त हो जाते हैं, ना राग रहा ना द्वेष रहा, द्वंद्वातीत हो गए। राग द्वेष गेय से नित्य संन्यासी सुखम बंधात प्रमुच्यते, सुखपूर्वक बंधनों से मुक्त हो जाते। और भगवान कहते वही नित्य संन्यासी, गेय से नित्य संन्यासी यो ना द्वेष न कांक्षति, जो दोनों से मुक्त हो जाता, फिर उसे कर्म से पलायन करने की जरूरत नहीं। एक कोई साधु किसी दुकानदार के यहाँ नौकरी पर जाता और साधु ने कहा उस दुकानदार को कि देखो मुझे तीर्थ यात्रा पर जाना है और तीर्थ यात्रा के लिए कुछ पैसे संग्रह करना है, कुछ पैसे हमें बचाना है, तो मैं आपके दुकान पर छः महीने काम करेंगे और छः महीने काम करके मैं छः महीने बाद आपसे छुट्टी लेंगे और तीर्थ यात्रा पर जाएंगे।
पहले तो दुकानदार ने कहा, तुम साधु गेरे कपड़ों में और मेरी दुकान पर रहोगे, कहीं बिगड़ तो नहीं जाओगे? साधु ने कहा, अगर बिगड़ने का डर होता तो मैं तुम्हारे पास ना आता। अगर बिगड़ने का डर होता, ये साधुता, ये गहरे कलंकित होता, दाग लगेगा तो तुम्हारे पास नहीं आते। अब वो हमारे अंदर विश्वास है कि अब ये इस पर दाग नहीं लगेगा, इसलिए आपके पास आए। हाँ ये बात हो सकती है कि तुम्हारा असर हम पर ना हो, हमारा असर कहीं तुम पर हो जाए, हमारा रंग कहीं तुम पर चढ़ जाए। साधु उस दुकानदार की दुकान पर छह महीने नौकरी पर रह जाता। साधु की मस्ती देख के, साधु का व्यवहार देख के, साधु का द्वंद्वातीत जीवन देख के कि कैसा निर्द्वंद है, द्वंद्वों से मुक्त है, न लाभ, न हानि, न सुख, न दुख, न मान, न अपमान। ये दुकानदार बहुत प्रभावित होता। इस दुकानदार ने कहा इस साधु से कि मैं तुम्हारे जीवन से, तुम्हारे व्यवहार से बहुत प्रभावित हूँ और तुम जो कह रहे हो कि छह महीने का बाद तुम जाओगे तीर्थ यात्रा पर तो क्या मुझे भी अपने साथ ले चलोगे तीर्थ यात्रा पर? साधु ने कहा, अगर तुम चलना चाहोगे तो ले चलेंगे, तुम्हें भी अपने साथ तीर्थ यात्रा पर ले चलेंगे। तो दुकानदार ने पूछा, क्या तीर्थ यात्रा पर चलने के लिए कोई तैयारी करनी पड़ेगी? साधु ने कहा हाँ तीर्थ यात्रा पर चलने के लिए कोई तैयारी तो करनी पड़ेगी। और अगर तुम तैयार हो तो वो तैयारी मैं करवा दूँगा। अगर तुम तीर्थ पर चलने को तैयार हो तो तुम्हारी तैयारी मैं करवा दूँगा। वो दुकानदार राजी होता। साधु ने दूसरे ही दिन से तीन महीने काम करके साधु ने देख लिया था कि ये दुकानदार कब झूठ बोलता है, कब कम तोलता है, कब ज़्यादा कीमत पैसे बताता है, उसकी सारी चाल फरेबियाँ, चतुराई, चालाकी, झूठ साधु ने समझ ली थी। अगले ही दिन से जब उसने कहा, मुझे मेरी तैयारी करा देना तीर्थ यात्रा चलने की तो जब वो कम तौले तो साधु उसको इतना ही कहे, मेरे राम तीर्थ यात्रा पर चलना है। तीर्थ यात्रा पर चलना इतना ही याद दिला दे तो कम क्यों तौल रहे हो? जब किसी को कीमत ज़्यादा बताए तो साधु फिर उसको इतना ही याद दिला दे, मेरे राम तीर्थ यात्रा पर चलना है। तीन महीने आगे के तीन महीने ये दुकानदार कम ना तौल सका, झूठ ना बोल सका, किसी ग्राहक को ज़्यादा पैसे ना ले सका। ईमानदारी से उसने तीन महीने अपना काम किया। जब तीन महीने बाद साधु विदा होने लगा तो साधु ने कहा, अब तुम्हें तीर्थ जाने की ज़रूरत नहीं है। अब ये तुम्हारी दुकान ही तीर्थ हो गई है। अब ये तुम्हारी दुकान ही तीर्थ हो गई है।
जब जीवन में कहीं राग ना हो, द्वेष ना हो, झूठ ना बोले, अहंकार ना हो, तो भगवान कहते हैं तुम कुछ भी करो वही तीर्थ। तीर्थ का अर्थ है जो पवित्र करे, और पवित्र किससे? जो हमें इन रोगों से, काम से, क्रोध से, लोभ से, मोह से, अहंकार से, राग द्वेष से मुक्त करे। तो भगवान कहते गेयस्य नित्य संन्यासी यो ना द्वेष न कांक्षति। वो नित्य संन्यासी है जो राग द्वेष से मुक्त, जिसकी कोई मांग नहीं, जिसकी कोई शिकायत नहीं, और वो निर्द्वंद, निर्द्वंदो ही महाबाहु। अब देखो, आमतौर से हम जब कर्म करते हैं तो कर्म में दो ही मांग होती है, या तो राग के लिए या द्वेष के लिए। लेकिन कर्म कोई राग द्वेष के कारण नहीं हो रहे, कर्म की ऊर्जा हमारे अंदर है, जीवन है, जीवन में कर्म की ऊर्जा है। अब देखो, आज तो वैज्ञानिक एक धूल मिट्टी के कण को भी विश्लेषण कर रहे हैं और मिट्टी के कण को भी देख रहे हैं कि इसमें भी एटम है, इलेक्ट्रॉन, न्यूट्रॉन, प्रोटॉन, इसमें भी, इसमें जो मॉलिक्यूल है उसको तोड़कर देख रहे हैं तो इसमें एनर्जी है। एक मिट्टी के कण में भी एनर्जी है, तो आदमी के सेल में कोई एनर्जी नहीं होगी, आज नहीं तो कल इसकी भी को लोग तोड़ कर देखेंगे कितनी एनर्जी है। तो जीवन है, जीवन में एक एनर्जी है, ऊर्जा है। अब वो ऊर्जा कहीं ना कहीं निकलना चाहती है, चाहे तो राग पर निकले, कहीं या द्वेष पर निकले। मान ले हमारे आप पास एक कोट है, अब उस कोट को हमें कहीं टांगना है, किसी खूंटी पर टांगना है, तो चाहे राग की खूंटी पर टांग दें या द्वेष की खूंटी पर टांग दें। खूंटी का, खूंटी के कारण कोट नहीं, कोट तो था मेरे पास, लेकिन खूंटी का चुनाव सिर्फ हमने किया कि कुछ खूंटी पर टांगना है। ऊर्जा हमारे अंदर थी, कर्म की ऊर्जा हमारे अंदर थी और कर्म हुआ उस ऊर्जा से हुआ, लेकिन हमने कभी राग के लिए कर्म किया तो कभी द्वेष के लिए कर्म किया। ये चुनाव हमारे हाथ में था। अगर हम कोहिनूर के लिए दौड़ रहे हैं कि कोहिनूर मिले, पद के लिए दौड़ रहे हैं, धन के लिए दौड़, तो धन हमें नहीं के दौड़ा रहा है, हमारे अंदर धन की मांग पैदा हुई है, धन की प्रति राग जगा है, धन का राग जगा तो धन के लिए हम दौड़ रहे हैं। हम अपनी ऊर्जा धन के लिए लगा रहे हैं, हम अपनी ऊर्जा पद के लिए लगा रहे हैं। जो हमारे अंदर कर्म की ऊर्जा थी, कोई धन के लिए लगा रहा है तो कोई कर्म की ऊर्जा पद के लिए लगा रहा। ऊर्जा तो थी। और भगवान कहते कोई ऐसा व्यक्ति है जो इन दोनों खूंटियों के अलावा ना राग की खूंटी पर कोट को टांग रहा, ना द्वेष की खूंटी पर कर्म को टांग रहा, और तीसरा परमात्मा को समर्पण पर टांग रहा, परमात्मा की खूंटी पर टांग रहा।
तीसरा व्यक्ति वो है जो जिसे भगवान कहते हैं निष्काम कर्मयोगी, गेय से नित्य संन्यासी। वो कौन सा नित्य संन्यासी? जिसने अपने कर्म को न राग की खूंटी पर टांगा, न द्वेष की खूंटी पर टांगा, जिसने अपने कर्म को परमात्मा को समर्पित करके किया, परमात्मा के प्रति समर्पण, परमात्मा की पूजा समझ के कर्म किया। और जिसने परमात्मा की पूजा समझ के कर्म किया, वो राग द्वेष से मुक्त होकर कर्म किया। गेय से नित्य संन्यासी, भगवान कहते वो नित्य संन्यासी है, वो नित्य संन्यासी है। यो ना द्वेष न कांक्षति, जिसकी कोई मांग नहीं, कोई जिसकी कोई शिकायत नहीं। वो सुखपूर्वक संसार के दुखों से मुक्त हो जा, सुखम बंधात प्रमुच्यते, सुखपूर्वक संसार के बंधनों से मुक्त हो, क्योंकि बंधन क्या थे? बंधन थी राग और द्वेष, बंधन थी काम, फल की आकांक्षा, फल की मांग। तो जब फल की कोई मांग नहीं है, ना कोई राग है, ना द्वेष है, तो बंधन कहाँ से आएंगे? बंधन बनते राग और द्वेष से, मांग पैदा होती है राग और द्वेष से। तो भगवान कहते हैं ऐसा व्यक्ति सुखपूर्वक संसार के बंधनों से मुक्त हो जाता है, और वो जो कर्म भी कर रहा है वो परमात्मा को समर्पित करके कर्म कर रहा, परमात्मा को समर्पित। राग है या द्वेष है, जो भी है उसके लिए राग द्वेष नहीं है, जो भी है परमात्मा का प्रसाद है, जैसा है वो परमात्मा का प्रसाद है। कर्म करेगा, कर्म पूजा अगर हुई है, कर्म अगर पूजा है, तो जो फल है वो परमात्मा का प्रसाद है। कोई उसमें मांग नहीं है कि अब ऐसा हो या वैसा हो, मीठा हो या खट्टा हो या ऐसा हो, कुछ भी नहीं, कोई मांग, कोई स्वाद का भाव नहीं, कोई मांग नहीं, जो है जैसा भी है वो परमात्मा का प्रसाद। तो भगवान कहते हैं जो राग द्वेष से मुक्त हो जाते हैं वो गेय से नित्य संन्यासी, वो नित्य संन्यासी है। संन्यासी की वेशभूषा हो या ना हो, लेकिन अंदर से उनका एक अंतर रूपांतरण हुआ है, इनर ट्रांसफॉर्मेशन हुआ है, अंदर से बहुत कुछ बदल गया। ऐसा अंतर रूपांतरण तो बहुत बार आज के संत सन्यासियों में भी नहीं मिलेगा। तो भगवान कहते हैं बस बाहर से ज्यादा, बाहर तो एक ये कपड़े, ये तो एक रिमेम्बरेंस थे, ये सिंबॉलिक थे, एक याद दिलाने के लिए। आप हॉस्पिटल में जाओ तो एक डॉक्टर को कैसे पहचानते हो? उसकी यूनिफॉर्म से पहचानते हो कि ये डॉक्टर है, उसकी यूनिफॉर्म से। आप किसी पुलिस वालों के उसकी यूनिफॉर्म से पहचानते हैं।
क्योंकि कोई आपको सुरक्षा की बात लेनी है तो पुलिस के पास जाएँगे, आपको अपना इलाज कराना है तो डॉक्टर के पास। अब पहचाने कैसे? तो उसकी यूनिफॉर्म से। ऐसे ही आध्यात्मिक मार्गदर्शन के लिए हम संत वेश में संतों के पास जाते हैं, जिनका संत वेश हो। लेकिन आज तो कितने लोग संत वेश वैसे ही बना लिए। घर गृहस्थी में भी होते हैं तो भी लाल पीले कपड़े पहन लेते हैं, स्वामी लिखने लगते हैं। जितने हम देखते हैं कथावाचक लाल पीले कपड़े पहनते हैं, स्वामी लिखते हैं, घर गृहस्थी होती है, परिवार होते हैं, लेकिन स्वामी होते। अब इन्होंने बिल्कुल ही पूरी की पूरी जो संन्यास की परंपरा थी उसे मिटा दिया। तो भगवान कहते वो नित्य संन्यासी है, जरूरी नहीं है। भगवान कहते तुम्हें बाहर का परिवर्तन करना जरूरी नहीं है अगर संन्यासी लेना, लेकिन जो बाहर के परिवर्तन बहुत बार जो गृहस्थी में बाहर का लाल पीले कपड़े, उन्हें सन्यास से कुछ लेना देना नहीं है। कृष्ण का सन्यास होने नहीं चाहिए कि अंदर से रूपांतरण हो, उन्हें तो इस पद की जो सन्यास की जो गरिमा है, सन्यास के प्रति लोगों का श्रद्धा है, सन्यास का जो सम्मान है, उसका शोषण करना है कि उसके माध्यम इस रूप के ये ऐसा रूप बना के ऐसे कपड़े पहन के कैसे लोगों से धन मिले, मान मिले। धन और मान की दौड़ के लिए कपड़े पहनते हैं। घर आते हैं वो कपड़े उतार देते हैं, कथा में स्टेज में बैठते तो लाल कपड़े पहन लेते हैं, कथा से हटते हैं तो दूसरे कपड़े पहन लिए। ये खाली लोगों को एक जो सन्यास का साधुओं के प्रति सम्मान था उसका शोषण। लेकिन जो सब परमात्मा के प्रति समर्पित है उनकी कोई मांग नहीं, उनकी कोई शिकायत नहीं। वो जो राग द्वेष से मुक्त हो जाए, भगवान कहते वो संन्यासी। एक साधु एक राजा में बहुत प्रेम था। राजा जहां भी जाता साधु को अपने साथ लेके जाता, भोजन करता तो पहले साधु, राजा साधु को खिलाता, भोजन करता तो पहले राजा साधु को खिलाता, पीछे खुद खाता। विश्राम करता तो पहले राजा साधु को विश्राम कराता, पीछे खुद करता। दोनों के बीच में बहुत घनिष्ठता, बहुत प्रेम, दिली लगाव एक दूसरे के प्रति। एक दिन राजा और साधु दोनों घूमने के लिए जंगल में गए थे। दिन भर जंगल में घूमते रहे, संयोग से वो रास्ता भूल गए, भटक गए। और जब रास्ता भूल गए, भटक गए, तो पूरा दिन जंगल में भूखे प्यासे रहना पड़ा।
अब जब वापस लौट रहे थे, किसी तरह से रास्ता मिला, वापस लौट रहे थे, दिन भर के दोनों भूखे थे। राजा घोड़े पर बैठा, आगे था और साधु उसके पीछे था। राजा ने आगे से देखा एक पेड़ पर एक सुंदर सा फल लगा हुआ है। उस राजा ने हाथ बढ़ा के उस फल को तोड़ लिया और जब फल को तोड़, फल को टुकड़े को खाया और राजा को कहा, बहुत स्वाद, बहुत अच्छा लगा, बहुत मीठा है, बहुत स्वाद। जब कहा बहुत स्वाद है, बहुत मीठा है, तो राजा को मांगा एक और दे दो। तो राजा ने को हैरानी हुई, आश्चर्य हुआ कि साधु कभी माँगता नहीं था, लगता आज दिन भर का ये भूखा है, इसलिए शायद ये अपनी मर्यादा तोड़ बैठा और मांग रहा। तो राजा ने दूसरा भी टुकड़ा दे दिया फल का, दूसरी फांक भी दे दी। साधु ने वो भी खा लिया, कहा बहुत स्वाद है। तो साधु ने कहा एक और दे दो। राजा को जरा मुश्किल लगा, चार टुकड़े किए थे, अब दो तो ये खा गया और तीसरा भी मांग रहा है, इसे मेरा बिल्कुल ख्याल नहीं कि मैं भी तो दिन भर का भूखा हूँ। अब जब राजा ने से मांग ही बैठा साधु ने, तो दिल से ना चाहते हुए भी राजा ने वो तीसरा टुकड़ा भी दे दिया। जब तीसरा भी दे दिया तो साधु ने फिर वही टुकड़ा खाया, कहा बहुत स्वाद है, बहुत मीठा है, बड़ा सुख मिला। तो साधु ने राजा को कहा, राजा ये भी दे दो, चौथा भी दे दो। और साधु ने राजा के हाथ से लेना चाहा। जब साधु राजा के हाथ से लेना चाहा, राजा पीछे हट जाता, क्रोध में बोलता कि तुम्हें बिल्कुल मेरी परवाह नहीं है, मैं भी दिन भर का भूखा, तुम भी दिन भर के भूखे, एक फल मिला, चार टुकड़े किए, तीन तुम खा गए और चौथा भी मेरे हाथ से छीन रहे हो, क्या तुम्हें मेरी बिल्कुल परवाह नहीं कि मैं भी दिन भर का भूखा हूँ? और राजा ने वो टुकड़ा साधु को न देके अपने मुँह में रखा। जैसे अपने मुँह में वो फल का टुकड़ा रखा, वो तो एकदम जहर था, कड़ुआ था, जहर था। राजा ने वो तुरंत थूक दिया, बाहर फेंक दिया, थूक दिया और साधु की तरफ देख के कहा, तुम तीन टुकड़े खा गए और शिकायत नहीं की ये कड़ुआ है। तुम तीन टुकड़े खा गए और यही कह के बहुत स्वादिष्ट है, बहुत सुख मिला, और शिकायत नहीं की ये कड़ुआ है। साधु ने कहा, इसलिए मैं चौथा भी खाना चाहता था, इसलिए मैं चौथा भी खाना चाहता था कि कहीं तुम्हें मालूम ना पड़े ये कड़ुआ है, शिकायत हो गई, अन्यथा शिकायत पहुँच गई, तुम्हें मालूम ना पड़े ये कड़ुआ, इसलिए मैं चौथा भी खाना चाहता था। जिन हाथों से आज तक इतना सुख मिला, सुविधा मिली, सम्मान मिला, साधन मिला, आज उन हाथों से कुछ अनचाहा भी आ रहा।
अनचाहा भी आ रहा है, बेस्वाद भी आ रहा है, तो प्रेम की पराकाष्ठा यही है, प्रेम की पहचान यही है, श्रद्धा यही है, प्रेम यही है कि वो शिकायत ना हो, उसे भी स्वीकार करे। जिन हाथों से इतना सुख मिला, सुविधा मिली, सुरक्षा मिला, सम्मान मिला, आज उनसे कुछ अनचाहा भी आ रहा है, बेस्वाद भी आ रहा, वो भी स्वीकार किया जाए। साधु ने कहा, इसलिए मैं चौथा फांक भी खाना चाहता था कि उन हाथों को शिकायत कैसे करें जिससे इतना सुख मिला हो। भगवान कहते गेय से नित्य संन्यासी, वो नित्य संन्यासी है, यो ना द्वेष न कांक्षति, जिसकी कोई मांग नहीं, जिसकी कोई शिकायत नहीं, जो विराट के प्रति, परमात्मा के प्रति ऐसा समर्पित है कि जो है उसका प्रसाद है। जिस परमात्मा ने इतना सुख दिया, सुविधा दिया, सम्मान दिया, साधन दिया, उसको हम शिकायत करें या उससे मांग करें? मांगते तो वहां है जैसे हम अल्पज्ञ समझे, जैसे हम सर्वज्ञ, परमात्मा सर्वज्ञ। सोचो, एक डॉक्टर के पास जाते हैं तो डॉक्टर को बताना नहीं पड़ता कि क्या दवा दो, बताना नहीं पड़ता कि क्या दवा दो, क्योंकि डॉक्टर की योग्यता पर हमें विश्वास है। सिर्फ रोग बताया, अन्यथा डॉक्टर की योग्यता पर हमें विश्वास है कि आप जो भी डॉक्टर दवा देगा, मीठी या कड़वी, इंजेक्शन या ऑपरेशन, उससे हम स्वस्थ होंगे। डॉक्टर पर हमें भरोसा है, विश्वास है, उसकी योग्यता पर विश्वास है, उसके ज्ञान पर विश्वास है। तो जैसे डॉक्टर की कड़वी मीठी दवा को हम स्वीकार करते हैं, क्या हम परमात्मा के को स्वीकार नहीं कर पाते? और डॉक्टर से तो भूल भी हो सकती है कि, लेकिन परमात्मा से भूल होगी? परमात्मा तो सर्वज्ञ है, उससे भूल का कोई कारण नहीं। और परमात्मा से ज्यादा हमारा हितैषी कौन हो सकता है? सोचो, परमात्मा ने सब कुछ दिया ही दिया है, हमसे मांगा क्या है, चाहा क्या? परमात्मा ने कोई हमसे अपेक्षा नहीं, सिर्फ दिया ही दिया है। जन्म दिया तो परमात्मा ने, जीवन चल रहा तो परमात्मा से, धन दिया, मान दिया, सुख सुविधा दी, सब उसकी कृपा। और कभी-कभी उन हाथों से अगर कुछ अनचाहा आ जाए तो हम शिकायत करेंगे। सोचो, जो भगवान कहते वो नित्य संन्यासी है, यो ना द्वेष न कांक्षति, जिसकी कोई मांग और शिकायत से जो मुक्त हो गया, राग और द्वेष से मुक्त हो गया, अब उसके लिए कोई दुख नहीं है। सुखम बंधात प्रमुच, बंधन टूट गए, खत्म हो गए, क्योंकि बंधन तो राग द्वेष से पैदा हुए थे और सुखपूर्वक उसने कोई उसके लिए अब कुछ किया नहीं है। कभी कभी मैंने कहा ना, अगर कच्चा पत्ता है, कच्चा फल और टूट जाए वृक्ष से तो घाव बना रहेगा। जब फल पक गया, जब फल पक गया तो सहज में अलग हो जाता, टूट जाता।
ऐसे ही जब हम जीवन में पक जाते हैं, ज्ञान में पक जाते हैं, अनुभव में पक जाते हैं, परमात्मा के भाव भक्ति में पक जाते हैं, तो संसार के कर्म ऐसे ही, कर्म का लगाव, कर्म की आसक्ति, फल की कामना ऐसे ही विसर्जित हो जाती है। न राग के लिए कर्म होते, न द्वेष के लिए होते कर्म। कर्म का कर्म का कोट टंगेगा, लेकिन कर्म का कोट किस पर टंगेगा? न राग की खूंटी पर, न द्वेष की खूंटी पर। कर्म का कोट टंगेगा परमात्मा के समर्पण पर, परमात्मा की खूंटी पर, परमात्मा के समर्पण पर। इसलिए वो कर्म को पूजा करके कस करेगा। कर्म करेगा, लेकिन कर्म के लिए कुछ कोई मांग नहीं, कोई चाह नहीं, कर्म उसके लिए पूजा हो गया। और जो मिला बदले में वो पर भगवान का प्रसाद। तो भगवान कहते गेय से नित्य संन्यासी यो ना द्वेष्ट न कांक्षति निर्द्वंदो ही महाबाहु। वो द्वंद्वों से मुक्त हो जाता। न माँ, दुख है द्वंद्वों में, और निर्द्वंद हुआ, चित्त में विषमता आती है द्वंद्वों से, और विषमता है दुख। मांग और शिकायत है तो द्वंद्व है और दुख है। और जिस दिन हम निर्द्वंद हो जाते हैं, द्वंद्वातीत हो जाते हैं, दोनों द्वंद्वों से बाहर हो जाते हैं, वहां चित्त में समता आ जाती है। और जो चित्त में समता आ जाती है, समत्वम योग उच्यते, भगवान कहते गेय से नित्य संन्यासी यो न कांक्षति, वो द्वंद्वातीत हो जाता है और उसके चित्त में समता आ जाती है। और चित्त में जो समता आ जाती है वही सुख है, वो बंधन से मुक्त हो जाता और सुखपूर्वक। आज हम यहीं विराम लेते हैं। मेरा सभी को प्रणाम। हरिओम।